हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं Inverse Trigonometric Function Chapter 2 का एग्जांपल नंबर थर्ड देखते हैं क्या है। Show that sine inverse two x under root one minus x square equal to two sine inverse x. और सेम क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है सेकंड पार्ट में, sine inverse two x under root one minus x square equal to two cos inverse x. अब भाई क्वेश्चन सेम है, बस राइट हैंड साइड पे अगर नजर डालोगे यहाँ पे साइन इनवर्स एक्स है, यहाँ पे कोस इनवर्स एक्स है। अब इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करना होता है, हमें एक्स जो वेरिएबल है ना हमारा यहाँ पे एंगल के फॉर्म में, उसको कुछ ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन पुट करना होता है। और बच्चे उसमें कंफ्यूज रहते हैं कहाँ पे क्या पुट किया जाए। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, मैं आपके साथ हूं, तो टेंशन मत लिया करो, ठीक है। सारे एग्जाम्पल करने हैं क्योंकि एग्जाम में एग्जाम्पल्स पूछे जाते हैं, तभी आप हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड ले पाओगे। क्वेश्चन चलते हैं फर्स्ट वाले पे। अब यहां पे हमें दे रखा है sine inverse two x under root one minus x square. इसको आपको किसके इक्वल पुट करना है और प्रूव करना है टू साइन इनवर्स एक्स के। तो भाई कुछ नहीं करना आपको, यहां पे जो राइट हैंड साइड है ना वही पुट कर लेंगे हम यहां पे। तो क्या करेंगे, put x is equal to sine theta कर लिया भाई, पुट कर देते हैं यहां पे। तो sine inverse two sine theta, x की जगह साइन थीटा पुट कर रहा हूं मैं, under root one minus sine square theta. इसको आगे सिंप्लीफाई करते हैं, sine inverse two sine theta under root one minus sine square theta किसके होगा, कोस स्क्वायर थीटा के। स्क्वायर से रूट कट गया, हमारे पास क्या आ गया, sine inverse two sine theta into cos theta. अब भाई जिसको फॉर्मूले आते हैं ना वो उसका माइंड अपने आप काम करता है। ये सोचते हो आप कई बार, सर फॉर्मूले कैसे पता लगे, कौन सा फॉर्मूला लगेगा, कहां पे कौन सा यूज करें। तो घबराने की जरूरत नहीं है भाई उसके लिए। आपको फॉर्मूले अगर अच्छे से आते हैं ना तो भाई आपके माइंड अपने आप काम करेगा। यार इतनी ज्यादा वो है आपके अंदर, इतना ज्यादा ब्रेन है, अगर उसको थोड़ा यूटिलाइज करोगे ना अपने आप पता लगेगा। देखो two sine theta cos theta mind में आ गया होगा, ये तो फॉर्मूला होता है यार, किसका फॉर्मूला होता है, साइन टू थीटा का, तो बस वही लगा देना है, sine inverse sine two theta हो गया। तो क्या आ गया यहां पे, टू थीटा। अब थीटा की वैल्यू चाहिए हमें, थीटा कहां से निकलेगा, यहां से। तो यहां पे देख लो थीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, साइन को इस तरफ लेके गए तो साइन इनवर्स एक्स, तो थीटा की वैल्यू पुट कर दो तो टू साइन इनवर्स एक्स। अब राइट हैंड साइड पे आप नजर खुद डालोगे या मैं डलवाऊं, देखो अब किसके इक्वल प्रूव करना था, टू साइन इनवर्स एक्स के, बस हो गया प्रूव, था ना सिंपल। अब सेकंड पार्ट पे जंप करते हैं जल्दी से। क्या है, sine inverse two x under root one minus x square is equal to किसके प्रूव करना है, टू कोस इनवर्स एक्स के। अब राइट साइड क्या है, कोस इनवर्स, तो यहां पे पुट क्या कर लेंगे हम, put x is equal to cos theta put कर देते हैं भाई, sine inverse two cos theta under root one minus cos square theta.
अब यहां पे आ जाओ, sine inverse two cos theta और ये क्या हो जाएगा अंडर रूट में साइन स्क्वायर थीटा। स्क्वायर से रूट कैंसिल आउट हो गया तो साइन इनवर्स अंदर देखो बच्चों two sine theta cos theta ही बना, तो ये किसका फॉर्मूला बन गया साइन टू थीटा का बना, यही है same as it is, but difference कहां आ रहा है, जब थीटा की वैल्यू हम पुट करते हैं तो राइट साइड जो भी चीज है वही हमने पुट कर ली थी, साइन से साइन कट गया तो आंसर आ गया टू थीटा, और थीटा की वैल्यू यहां से निकालूंगा तो theta is equal to cos inverse x, कर दो भाई पुट, तो टू कोस इनवर्स एक्स, बस हैंस प्रूव्ड हो गया ना, प्रूव क्लियर हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर Nexa Classes से आपको सपोर्ट मिलती है बच्चों तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। जो भी आपकी डिमांड होती है मैं मोस्टली पूरा करने की कोशिश करता हूं, थोड़ा सा टाइम की प्रॉब्लम हो जाती है, अदरवाइज मैं सभी की जो भी डिमांड है ना, सर एग्जाम्पल्स करवा दो, क्वेश्चंस ये करवा दो, ये चैप्टर करवा दो, मैं सारे ट्राई कर रहा हूं। आपके हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आने चाहिए, आपको सक्सेस मिलनी चाहिए लाइफ में, बस यही मोटिव है हमारा Nexa Classes का। तो प्लीज चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.